Hello friends, welcome back on Saini Education channel. तो फ्रेंड्स, प्रीवियस वीडियो में हमने जो है introduction to haemodynamic and electrophysiology of heart को पढ़ा था, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अ, तो आज हम अ, देखेंगे यूनिट फर्स्ट का second topic, that is drugs used in congestive heart failure. तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। तो इसमें बेसिकली हमें उन ड्रग्स की स्टडी करना है या उन ड्रग्स की फार्माकोलॉजी को पढ़ना है जो कि Congestive Heart Failure के केस में यूज़ की जाती हैं। तो Congestive Heart Failure केस में ड्रग को तो हम बाद में यूज़ करेंगे, पहले हम लोग ये जान लेते हैं कि बेसिकली Congestive Heart Failure होता क्या है। तो थोड़ा सा इंट्रोडक्टरी पार्ट है, देखिए इसमें डेफिनेशन में क्या लिखा हुआ है। CHF is a complex progressive disorder in which heart is unable to pump sufficient quantity of blood to fulfil the body requirements. Basically होता है ये जो CHF है हमारा एक कॉम्प्लेक्स और progressive disorder है, जिसमें हमारा हार्ट जो है ये फेल हो जाता है blood को पंप करने में, क्योंकि बॉडी का जो रिक्वायरमेंट है, रिक्वायरमेंट ज़्यादा होता है और मतलब बॉडी की डिमांड ज़्यादा होती है और हार्ट जो है उसकी सप्लाई नहीं कर पाता उतना ज़्यादा। ठीक है, ये किस वजह से डिमांड बॉडी की बढ़ती है ये हम आगे डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट देखिए क्या लिखा हुआ है, this occurs due to reduced contractility of cardiac muscles, specially those of the ventricles which cause a decrease in cardiac output. ठीक है, तो ये बेसिकली होता क्यों है, क्योंकि जो हमारे कार्डियक muscles हैं, कार्डियक muscles की एक आप जो है सिंपल सी प्रॉपर्टी आप जान रहे हैं कि कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन वाली एक कैपेसिटी है कार्डियक muscles के पास। ठीक है, तो अगर कार्डियक muscles प्रॉपरली contract नहीं हो पाएंगी तो जो हमारे ventricles में जो फिलिंग हुई है blood की वो eject भी नहीं हो पाएगा, और अगर वो कॉन्ट्रैक्ट कम्प्लीटली नहीं होंगे या अगर उनमें कॉन्ट्रैक्शन पावर उनका वीक हो जाएगा तो उसकी वजह से जो cardiac output है वो भी कम हो जाएगा। क्लियर है, तो इस वजह से ये जो है हमारा Congestive Heart Failure डेवलप होता है। ओके फ्रेंड्स, एक बार फिर से समझ लीजिए, इसमें होता क्या है कि बेसिकली हमारी बॉडी का जो डिमांड है blood के लिए वो बढ़ जाता है और हार्ट हमारा जो है लगातार अब कॉन्ट्रैक्शन पावर कम हो जाएगी तो उसकी वजह से हार्ट बीट जो हमारी है वो नॉर्मल से ज़्यादा हो जाएगी। जैसे अभी हमारा नॉर्मली हार्ट बीट है 72 to 75 times normally heart हमारा बीट करता है। अब अगर डिमांड बढ़ेगी तो हार्ट बीट ज़्यादा हो जाएगी, हो सकता है हमारा हार्ट जो है 100 बार पंप करे या हो सकता है 150 बार, 160 बार, मतलब हार्ट बीट बढ़ती जाती है क्योंकि blood को ज़्यादा भेजना है, है ना, पेरिफेरल में। Ventricles में फिलिंग तो ठीक ठाक होती है लेकिन प्रॉपरली वो blood eject नहीं हो पा रहा, जिससे cardiac output कम हो गया। तो इस वजह से जो हमारा हार्ट है तो उसकी हार्ट बीट जो है वो बढ़ती जाती है धीरे धीरे। नॉर्मली जो 72 से 75 से फिर वो धीरे धीरे बढ़ती जाती बढ़ती जाती बढ़ती जाती है और फिर एक टाइम ऐसा आता है कि जो है हमारा हार्ट फेल हो जाता है blood पंप करने में। ठीक है, तो देखते हैं किन किन कारणों की वजह से ये सिचुएशन डेवलप होती है। तो इसमें देखिए कॉजेज़ में देखिए क्या लिखा हुआ है। फर्स्ट है आपका cause impaired ability of heart to fill and eject the blood, यानी हार्ट की वो एबिलिटी जो है वो उसमें इम्पेयरमेंट हो जाए जिसकी वजह से वो फिल और eject कर पा रहा है blood को, मीन्स कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन वाला स्टेप है ना। सेकंड कॉज क्या है, abnormal increase in blood volume. Blood का वॉल्यूम जो है आ, किसी कारणवश जो blood का वॉल्यूम है वो इंक्रीज़ हो जाए। Blood का वॉल्यूम कैसे इंक्रीज हो, जैसे आप समझिए बेसिकली किसी का रीनल में प्रॉब्लम है ना, किडनी फेलियर वाला केस है या रीनल इम्पेयरमेंट है, तो उस वजह से उसका जो है blood में फिल्ट्रेशन नहीं हो पाएगा। अब अगर blood फिल्टर नहीं होगा तो यूरिन का फॉर्मेशन नहीं होगा, है ना। तो अगर blood फिल्टर नहीं होगा तो blood का वॉल्यूम कहीं ना कहीं बढ़ेगा, और जब हमारी वेंस में blood का वॉल्यूम बढ़ेगा तो यानी कि blood का प्रेशर भी बढ़ेगा, और जब blood का प्रेशर बढ़ेगा तो हार्ट जो हमारा पंप कर रहा है, है ना, जो हार्ट blood को पंप करके बाहर भेज रहा है, तो वो जो कार्डियक output जनरेट कर रहा है ना, वो कार्डियक output कम होगा, क्योंकि अब हमारे इसमें जो है वेंस में या आर्टरीज़ में क्या है कि प्रेशर ज़्यादा है, प्रेशर ज़्यादा होगा तो जो है रेजिस्टेंस कॉज करेगा, है ना। तो अब ventricles को और मोर फोर्सफुली कॉन्ट्रैक्ट करना पड़ेगा blood को इसमें भेजने के लिए। क्लियर। नेक्स्ट देखिए क्या है, Arteriosclerotic heart disease. ये डिजीज़ जो Arteriosclerotic heart disease है, ये भी कहीं ना कहीं हमारे CHF को कॉज करने में रिस्पॉन्सिबल है, है ना। ये सारे टॉपिक्स अभी हम लोग धीरे धीरे करके आगे जो है जानेंगे। सेकंड आपका Myocardial Infarction, एंजाइना केस में ये भी हम देखेंगे। Myocardial Infarction, बेसिकली मायोकार्डियल का मतलब होता क्या है कि हार्ट हमारे तीन लेयर से मिलकर बना है, फर्स्ट सेकंड थर्ड। इनर वाली, आउटर वाली हम यहाँ लेते हैं, ये आउटर वाली को हम लोग कहते हैं पेरिकार्डियम, मिडिल वाली को कहते हैं हम लोग मायोकार्डियम, और लास्ट वाली को कहते हैं हम लोग जो इनर मेम्ब्रेन है उसको हम लोग कहते हैं एंडोकार्डियम। तो जो मायोकार्डियल muscles है, है ना, मायोकार्डियल टिश्यू जो है यही कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन में हेल्प करता है ना। तो इस मायोकार्डियल टिश्यू में किसी वजह से अगर इन्फार्क्शन हो जाए, इन्फार्क्शन मतलब अगर मायोकार्डियल टिश्यू तक blood की सप्लाई ना पहुँचे तो उसकी वजह से यहाँ की सेल में जो है इम्पेयरमेंट होगा। तो अगर अब यही muscles रिस्पॉन्सिबल हैं कॉन्ट्रैक्शन के लिए, और अगर यही muscles वीक हो जाएंगी तो जो हमारा कॉन्ट्रैक्शन पावर है या जो रिलैक्सेशन पावर है वो जो है डिस्टर्ब होगा, जिसकी वजह से हमारा CHF कॉज होगा, है ना, हार्ट अनेबल हो जाएगा blood को पंप करने में, है ना। नेक्स्ट आपका देखिए, नेक्स्ट क्या लिखा हुआ है, Hypertension. Hypertension भी कहीं ना कहीं आपका CHF कॉज कर सकता है। Hypertension में क्या होता है कि बेसिकली जो टोटल पेरिफेरल वैस्कुलर रेजिस्टेंस है ना, टोटल पेरिफेरल वैस्कुलर रेजिस्टेंस वो ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाता है, समझिए, क्योंकि जो आर्टरीज़ हैं या जो वेंस हैं उनमें अगर blood प्रेशर ज़्यादा होगा तो हार्ट को इसके अंदर blood भेजने के लिए मोर फोर्सफुली कॉन्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर प्रेशर ज़्यादा है जिसकी वजह से रेजिस्टेंस कॉज होगा, है ना। तो रेजिस्टेंस की वजह से भी जो है या Hypertension की वजह से भी जो है हमारा ये CHF कॉज होता है। सेकेंड है आपका Valvular heart disease, यानी हार्ट के जो वॉल्व्स हैं उनमें कुछ इम्पेयरमेंट हो जाए, है ना, जिसकी वजह से हमारा हार्ट अनेबल हो जाए blood को पंप करने में। नेक्स्ट है टाइप्स ऑफ CHF, ठीक है। तो CHF बेसिकली दो टाइप का होता है, left sided CHF and right sided CHF, है ना। हार्ट को हम थोड़ा सा यहाँ पे देख लेते हैं कि हार्ट में बेसिकली चार चैम्बर हैं, ऊपर वाले को हम दो एट्रियम करें, नीचे वाले को ventricle करें, है ना। तो ये जो है लेफ्ट वाला ventricle है और ये हमारा राइट वाला ventricle है। तो एक हमारा CHF क्या होगा, left sided CHF जो इस लेफ्ट वाले ventricle से स्टार्ट होगा, और दूसरा राइट साइडेड CHF जो राइट ventricles में इम्पेयरमेंट की वजह से कॉज होगा, ठीक है।
तो इसमें देखिए क्या लिखा हुआ है, left side CHF में देखिए, it is the most common type of CHF. It occurs when left ventricle does not properly pump out to body. इसमें बेसिकली हमारा जो left side का ventricles है वो blood को पंप करने में फेल हो जाता है ना। और ये जो left side CHF है ये बेसिकली दो टाइप का होता है। CHF को ये हम Heart Failure करें, ठीक है। तो दो टाइप का कौन कौन सा, एक Systolic Heart Failure और एक है Diastolic Heart Failure, है ना। सिस्टोलिक में देखिए क्या लिखा है, it occurs when the left ventricle fails to contract normally, this reduce the level of force available to push blood into circulation. अब आप समझिए कि लेफ्ट वाले वेंट्रिकल में blood हमारा फिल हो चुका है, ठीक है, blood की फिलिंग हो गई है, क्लियर है। अब इसको जो है पंप करना है, बॉडी जो है ऑर्टा में blood को पंप करना है, तो इसे कॉन्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। और कॉन्ट्रैक्शन पावर अगर कम हो जाएगी, यानी फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन अगर कम होगा, तो उसकी वजह से ये ventricles जो है कम्प्लीटली blood को ऑर्टा में eject नहीं कर पाएंगे, है ना। तो यहाँ पे अगर ये सिचुएशन डेवलप हो रही है जिसमें हमारा जो है सिस्टोलिक वाला एक्शन डिस्टर्ब हो रहा है, यानी हार्ट जो ventricles है वो normally contract नहीं कर पा रहे हैं, कॉन्ट्रैक्शन पावर वीक हो गई, तो उसकी वजह से क्या होगा कि जो है ये Systolic Heart Failure होगा। सेकंड क्या है, Diastolic Heart Failure. It occurs when the muscles in left ventricles become stiff. ये कब होता है, जब हमारे left ventricles की जो muscles हैं ना, muscles में स्टिफनेस आ जाए, मतलब muscles थोड़ा सा रिजिड हो जाए, उनकी इलास्टिसिटी कम हो जाए, तो उसकी वजह से क्या होगा कि ventricles रिलैक्स नहीं हो पाएंगे। और अगर ventricles कंप्लीटली रिलैक्स नहीं होंगे तो जो blood volume वहाँ पे फिलिंग होना है वो फिलिंग नहीं हो पाएगी, फिलिंग कम होगा, फिलिंग कम होगी तो फिर इजेक्शन भी कम होगा, जिससे फिर cardiac output हमारा कम हो जाएगा। और इस टाइप के CHF को हम लोग क्या कहेंगे, Diastolic Heart Failure और डायस्टोलिक वाला टाइप ऑफ CHF है ना। Second type of CHF क्या है आपका, right sided CHF। इसमें क्या होता है, it occurs when the right ventricles has difficulty in pumping blood to lungs. Usually the disease start in left sided left side and then travels to the right side. Basically ये जो CHF है, Congestive Heart Failure, ये आपका जो है ये दोनों ventricles हैं, तो ये बेसिकली जो है left side वाले ventricle से स्टार्ट होता है और Right side तक जाता है ना। जब ये इस यहाँ पर अगर हम इसका ट्रीटमेंट कर लेते हैं तो ठीक है, नहीं तो फिर ये धीरे धीरे जो है हमारे लेफ्ट वाले लेफ्ट से ये राइट वाले ventricles को भी अफेक्ट करता है। क्लियर है। तो आपको पता है कि लेफ्ट वाला ventricle क्या करता है, blood को होल बॉडी पार्ट्स में पंप करने का काम करता है, जो राइट वाला ventricle है वो blood को lungs में पंप करने का काम करता है। नेक्स्ट है कुछ role of physiologic compensatory mechanism, यानी कि जो CHF हमारा Congestive Heart Failure, इसमें हमारी बॉडी की कुछ कंपनसेटरी मैकेनिज्म हैं जिनका बहुत बड़ा रोल होता है कॉज करने में ना। जैसे कि chronic activation of sympathetic nervous system. आपको पता है sympathetic nervous system के एक्टिवेट होने से क्या होगा कि एड्रेनालिन का प्रोडक्शन ज़्यादा होगा, और एड्रेनालिन एक हमारा न्यूरोट्रांसमीटर है और ये बीटा अल्फा रिसेप्टर पर बाइंड करके काम करता है। तो हार्ट के पास हमारा क्या बीटा वन रिसेप्टर है, तो अगर ये एड्रेनालिन का प्रोडक्शन ज़्यादा होगा तो ये बीटा वन रिसेप्टर को एक्टिवेट करके हमारे हार्ट बीट को बढ़ाएगा, हार्ट रेट को बढ़ाएगा, ठीक है। दूसरी चीज़, ये बीटा वन रिसेप्टर हमारा जो किडनी के पास है उस किडनी वाले बीटा वन रिसेप्टर को भी एक्टिवेट करेगा, और जिसकी वजह से किडनी से क्या होगा, रेनिन का प्रोडक्शन ज़्यादा होगा, और रेनिन का अगर प्रोडक्शन ज़्यादा होगा तो फिर जो renin angiotensin aldosterone system है ये भी एक्टिवेट होगा, है ना। तो ये दो ऐसी कंपनसेटरी मैकेनिज्म है जो कहीं ना कहीं जो है CHF को लीड करने में बहुत बड़ा रोल प्ले करती हैं। नेक्स्ट देखिए क्या लिखा हुआ है इसी में, when these mechanisms works together cause loss of myocyte hypertrophy and then ultimately decrease the pumping function of heart. Clear है। नेक्स्ट है आपका common symptoms of CHF, fatigue, shortness of breath, swelling और oedema and increased urination. Clear है। ये कुछ बेसिक सिम्टम्स हैं आपके Congestive Heart Failure का। नेक्स्ट अब हम लोग देखेंगे classification of drugs used in congestive heart failure. Congestive heart failure के केस में कौन कौन से ड्रग्स यूज़ करते हैं उनका छोटा सा क्लासिफिकेशन है। देखिए दो टाइप से हमने क्लासीफाई किया, drugs with positive inotropic effect and second one is drugs with without positive inotropic effect, है ना। तो ड्रग्स जो पॉजिटिव आइनो आइनोट्रॉपिक का मतलब सबसे पहले आप समझ लीजिए, आइनोट्रॉपिक इफेक्ट का मतलब है हार्ट का फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन से, है ना। क्लियर है। जो ड्रग हमारे हार्ट के यानी कि ventricles के फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन को इम्प्रूव करेंगी उनको हम कहेंगे पॉजिटिव आइनोट्रॉपिक इफेक्ट। क्लियर है। और जो ड्रग्स हमारे हार्ट के फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन को कम करेंगी, ventricles के फोर्स ऑफ फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन को रिड्यूस करेंगी, उनको हम लोग कहते हैं निगेटिव आइनोट्रॉपिक ड्रग्स। तो देखिए इसमें कौन कौन सी ड्रग्स हैं जो पॉजिटिव आइनोट्रॉपिक इफेक्ट शो कर रही हैं। तो इसमें फर्स्ट है आपका कार्डियक ग्लाइकोसाइड, जिसका एग्जांपल है digoxin और डिजिटॉक्सिन। इनका बायोलॉजिकल सोर्स सामने लिखा हुआ है फ्रॉम डिजिटालिस, है ना। डिजिटालिस परप्यूरिया प्लांट से जो है ये digoxin और डिजिटॉक्सिन, ये दो टाइप की ड्रग्स ऑब्टेन की जाती हैं। सेकंड है आपका फ्रॉम स्ट्रोफेंथस, जिसमें आपका क्यूबेन और स्ट्रोफेंथिन है। ये दो ड्रग्स हैं जो जो हार्ट के फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन को इम्प्रूव करेंगी। नेक्स्ट क्लासिफिकेशन है बीटा ब्लॉकर्स। बीटा ब्लॉकर्स में आपका है डोब्यूटामिन एंड डोपामिन। ये भी दोनों भी आपके हार्ट के फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन को इम्प्रूव करेंगे। डोपामिन भी कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली हार्ट के फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन को इम्प्रूव करता है। नेक्स्ट है फास्फोडाइस्ट्रेस इनहिबिटर, जिसका एग्जांपल है एमरीनोन। एंड फोर्थ है आपका कैल्शियम सेंसिटाइजर, जिसका एग्जांपल है पायरोक्सिनोन। कैल्शियम सेंसिटाइजर्स भी जो है ये बेसिकली ज़्यादा यूज़ करते हैं क्योंकि इसका side effect as compare to other positive inotropic drugs इसका साइड इफेक्ट थोड़ा सा कम होता है ना। कैल्शियम सेंसिटाइजर्स बेसिकली जो है मायोफिलामेंट्स के पास कैल्शियम के लेवल को इंक्रीज़ करते हैं, जिससे जो है फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन हमारा बिल्ड होता है ना, क्योंकि कैल्शियम ही हमारा हार्ट के फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। सेकेंड टाइप का क्लासिफिकेशन देखिए क्या है, drugs without positive inotropic effect. वो जो हार्ट के फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन को इम्प्रूव नहीं करती हैं बट इनडायरेक्टली कहीं ना कहीं जो है CHF के सिम्टम्स को कम करने का काम करती हैं, ठीक है। इसमें देखिए फर्स्ट क्या है, डायूरेटिक्स। डायूरेटिक्स में एग्जांपल है आपका thiazide, furosemide, spironolactone and aldosterone antagonist. Unit second में डायूरेटिक्स के बारे में बहुत डिटेल में पढ़ना है, यहाँ पर हम थोड़ा सा शॉर्टकट में देखेंगे। क्लियर है। डायूरेटिक्स क्या करती हैं, बेसिकली आपके यूरिन के output को प्रमोट करती हैं, जिससे क्या होगा कि जो blood volume है वो कम होगा, और blood volume कम होगा तो कहीं ना कहीं blood प्रेशर कम होगा, blood प्रेशर कम होगा तो वेस्कुलर रेजिस्टेंस कम होगा, जिसकी वजह से कार्डियक output में इंप्रूवमेंट होगा, ठीक है।
नेक्स्ट है ACE inhibitors, angiotensin converting enzyme inhibitors. यहाँ पर हम सिर्फ क्लासिफिकेशन देख रहे हैं, बेसिकली ड्रग्स का नाम देख रहे हैं। अभी हम वन बाई वन करके जो है नेक्स्ट आने वाले टॉपिक्स में हम इनके मैकेनिज्म को और फार्माकोलॉजी को समझेंगे, ठीक है। तो एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम इनहिबिटर्स का एग्जांपल क्या है, कैप्टोप्रिल, इनालाप्रिल, फोसिनोप्रिल, रेमिप्रिल। ये क्या करते हैं, एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम को इनहिबिट करते हैं, जिससे जो हमारा एंजियोटेंसिनोजन है वो एंजियोटेंसिन सेकंड में कन्वर्ट नहीं हो पाता है और एंजियोटेंसिन सेकंड नहीं बनता, इस वजह से जो है फर्दर वैसो कंस्ट्रक्शन नहीं होता है। मीन्स वैसो कंस्ट्रक्शन नहीं होगा तो क्या होगा, वैसोडाइलेशन, और वैसोडाइलेशन होगा तो ब्लड प्रेशर रिड्यूस होगा, ब्लड प्रेशर रिड्यूस होगा तो कहीं ना कहीं CHF के ट्रीटमेंट में हेल्प करेगा, ठीक है। नेक्स्ट है एंजियोटेंसिन रिसेप्टर ब्लॉकर्स, ठीक है। ये सब, ये जो बेसिकली एस इनहिबिटर और एंजियोटेंसिन रिसेप्टर ब्लॉकर है, ये आपके renin angiotensin aldosterone system पर काम करते हैं। इसका एग्जांपल देखिए, candesartan, losartan and telmisartan. Next है एड्रीनर्जिक ब्लॉकर्स। एड्रीनर्जिक ब्लॉकर्स में है एटिनोलोल, मेटोप्रोलोल एंड कार्वेडिलोल। ये क्या करते हैं, आपके हार्ट और किडनी पर जो प्रेजेंट बीटा वन रिसेप्टर उनको ब्लॉक करते हैं, जिसकी वजह से ये आ, कहीं ना कहीं Hypertension यानी कि जो हाई बीपी वाला सिचुएशन है या हाई हार्ट रेट वाला सिचुएशन उसको नॉर्मलाइज करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है वैसोडाइलेटर्स। वैसोडाइलेटर्स में आपका एग्जांपल है नाइट्रेट्स एंड हाइड्रोलाजीन। ये क्या करेंगे, आपके वेसल्स को डायलेट करेंगे। वेसल्स को डायलेट करेंगे मीन्स वेसल्स के डायलेट होने से आपका जो ब्लड प्रेशर है वो रिड्यूस होगा। ब्लड प्रेशर रिड्यूस होगा तो वेस्कुलर रेजिस्टेंस रिड्यूस होगा, जिससे हार्ट जो है नॉर्मल फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन पर भी जो है ब्लड को eject कर पाएगा, ठीक है। वैस्कुलर रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा तो हार्ट को मोर फोर्सफुली कॉन्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। अब इस टॉपिक से रिलेटेड एक प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछा गया है। देखिए क्वेश्चन क्या है, classified drugs for CHF, describe the mechanism, pharmacological action, uses and interaction of digitalis. Clear है। तो इसमें आपको जो है करना क्या है कि CHF में यूज़ होने वाली ड्रग्स का क्लासिफिकेशन लिखना है। सबसे पहले हम डिफाइन करेंगे what is CHF, then हम क्लासीफाई करेंगे ड्रग्स का जो CHF में यूज़ हो रही है। उसके बाद हमें डिटेल में डिटेल फार्माकोलॉजी किसकी देनी है, डिजिटैलिस की, है ना। डिजिटैलिस के बारे में डिटेल में लिखना है, डिजिटैलिस का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन लिखना है, फार्माकोलॉजिकल एक्शन लिखना है, उसका यूज़ लिखना है और उसका इंटरेक्शन लिखना है। तो डिजिटैलिस का जो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है ये हमने जो है डिस्कस कर लिया है, ऑलरेडी वीडियो अपलोडेड है Animation के थ्रू, तो आप उसको समझिए। और इसका जो अदर चीज़ है जैसे ये फार्माकोलॉजिकल एक्शन, यूज़ और इंटरेक्शन वगैरह, ये नेक्स्ट वीडियो में हम अपलोड करेंगे, ठीक है। And okay friends, thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ।